हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल manoraj Appetizing recipes। क्या आपने कभी ऐसी डिश बनाई है? इस डिश का नाम क्या है, क्या आप जानते हैं? नहीं तो चलिए मेरे साथ जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए तो हम बनाना सीखते हैं। इस डिश को तैयार करने में ज़रा सा भी ऑयल नहीं लगने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इसके लिए मैंने यहाँ पर लगभग चार ग्लास पानी उबालने रखा है और लगभग एक चौथाई कटोरी के करीब मैंने इसमें दलिया डाला है। जी हाँ दोस्तों, ना ऑयल लगने वाला है, ऊपर से दलिया इसमें डाला है तो आप सोच सकते हैं कि कितना पौष्टिक बनने वाला है। दलिए के अच्छी तरह से पकने के बाद अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई मेथी। जी हाँ दोस्तों, इसमें अब हम डालेंगे मेथी और इसे बिना ढाके उबाल उबाल करके हमें अच्छी तरह से पकाना है। ढाकने से मेथी का कड़वापन आपके इस रेसिपी में आ जाएगा। इस रेसिपी को जब आप खाएंगे तो आपको इतना अच्छा लगेगा कि आप कटोरी भर भर के इसे पिएंगे। चलिए मैं आपको इसका नाम बताती हूँ। इसे कहते हैं आलनी भाजी। मेरी दादी कहा करती थी आलनी बच्चा पालनी, क्योंकि इसमें बहुत ही कम सामान लगता है और खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो चलिए अब हम इसे अच्छी तरह से उबाल के पका लेते हैं। ये देखिए हमारी मेथी अच्छी तरह से गल गई है, दलिया फूल गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन और चिली फ्लेक्स, जो हमारी दरदरी लाल मिर्ची होती है उसे हम इसमें डालेंगे। नहीं हो तो आपके पास यदि खड़ी लाल मिर्च है तो उसे हल्का सा मिक्सर में घुमा लीजिए तो वो आपकी दरदरी लाल मिर्च बन जाती है। तो चलिए अब हम इसमें इसे ऐड कर देते हैं। फिर से अब हम इसे थोड़ा पका लेते हैं, लेकिन अभी हमें इसमें नमक ऐड करना बाकी है। तो चलिए अब हम इसमें नमक ऐड करते हैं। ध्यान रखिएगा ये हमारा सूप जैसा रहेगा। चार ग्लास आपने पानी डाला है तो नमक इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही लगेगा। अब नमक डालने के बाद फिर से हम इसे अच्छी तरह से पकने के लिए रख देते हैं। इसका अच्छी तरह से पकना ही इसका मेन सीक्रेट है। तो चलिए इसे फिर से पकने के लिए रख देते हैं। ये देखिए ये लगभग हमारा पक चुका है। इसे मैंने बहुत ही स्लो फ्लेम पर रखा हुआ था। अब फाइनली हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ती। बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डालने से इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। अब बस इसे हमें कुछ नहीं करना है, गैस बंद कर देना और हमारा आलनी भाजी बनकर तैयार है। इसे मेरी नानी दादी ज्वार मक्के की रोटी के साथ में खाया करती थी, लेकिन मुझे इसे ऐसे ही पीना बहुत पसंद है। जो लोग वेट लॉस वगैरह के लिए जूस वगैरह प्रेफर करते हैं, सूप्स प्रेफर करते हैं, उनके लिए ये बहुत ही अच्छा डिश है। वो ये बना करके रात के अपना डिनर में ले सकते हैं, जिससे उनका वेट लॉस बहुत जल्दी होगा।
तो चलिए दोस्तों, इसे आप ज़रूर बना के खाइएगा और मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी है। तो फिर मैं आपसे फिर मिलूँगी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए अलविदा, टाटा, बाय बाय।